और मिलाएं कि आपका कितना आंसर सही हो रहा है। इससे कि मैं कट ऑफ जो जारी करूंगा उसमें बेनिफिट होगा, जो भी बच्चे हैं वो इसे मिला लें। थोड़ा सा लेट हो गया इसलिए कि मैं रिव्यू करने चला गया था, इसके कारण से लेट हो गया। चलिए पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है, हमारे सौर मंडल के किस ग्रह को लाल ग्रह के रूप में जाना जाता है? तो ये आपका मंगल हो जाएगा, यानी सी यदि आप लगा के आए हैं तो आंसर सही है। चलिए दूसरा प्रश्न देखेंगे, उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के उसके पद से हटाया जा सकता है, तो ये आपका हे हो जाएगा, यानी कि इसमें देना चाहिए महाभियोग प्रक्रिया के द्वारा, यानी कि सही है। चलिए तीन नंबर देखते हैं। तीन नंबर है एल नीनो शब्द है किसे संबंधित है? तो ये स्पेनिश हो जाएगा, यानी कि सी इसका सही आंसर हो जाएगा। चार नंबर प्रश्न देखेंगे तो किसानों द्वारा एक वर्ष में तीन विभिन्न फसलों उगाई जाने वाली, यानी कि चार नंबर प्रश्न का आंसर आपका हो जाएगा ए नंबर, सुविकसित सिंचाई प्रणाली द्वारा। चलिए आगे देखते हैं पाँच नंबर प्रश्न, थोड़ा सा धैर्य बना के रखेंगे। पाँच नंबर प्रश्न क्या कह रहा है? पाँच नंबर कह रहा है भारत के राष्ट्रपति बनने की न्यूनतम आयु कितनी होगी? तो ये आपका हो जाएगा पैंतीस वर्ष, यानी कि इसका आंसर सी होगा पाँच का। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं छः नंबर, छः कह रहा है के शिवानंद थे, तो ये इसरो के अध्यक्ष हैं। चलिए आगे देखते हैं सात नंबर में दे रहा है भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति, तो ये आपका प्रतिभा देवी सिंह पाटिल, यानी कि बी नंबर आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है राजेंद्र सेतु किस नदी पर स्थित है? तो ये गंगा हो जाएगा, यानी कि आठ का ए हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं नाइन नंबर में दे रहा है यदि एक समचतुर्भुज के विकर्ण के छः और आठ है तो ये तीन हो जाएगा और ये विकर्ण चार हो जाएगा, आठ आधा हो जाएगा, जब इसमें पाइथागोरस लगाएगा तो पाँच, यानी कि ए नंबर सही है। चलिए आगे देखते हैं। आप सब जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे कि आपका कितना आंसर सही हो रहा है। रैखीय संवेग के बदलने की दर को क्या करते हैं, यानी कि दस नंबर प्रश्न का तो बल हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, आंसर ग्यारह नंबर प्रश्न का क्या होगा, एक आयत का क्षेत्रफल, तो ये आपका ग्यारह नंबर का हो जाएगा डी, आयत का क्षेत्रफल लंबाई गुणे चौड़ाई। चलिए बारह नंबर देखते हैं। बारह नंबर प्रश्न कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सी युक्ति विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलती है, यानी कि प्रश्न देखिए बारह नंबर प्रश्न हम लोग आ गए हैं और बारह का आंसर हो जाएगा विद्युत मोटर, यानी कि डी नंबर आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं तेरह में कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसको सिद्ध करने की आवश्यकता है, तो ये आप देख सकते हैं तेरह नंबर प्रश्न आपका हो जाएगा प्रमेय द्वारा। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न देखिए, आप जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे। घनानंद की रचना किस भाषा में हुई, तो ये आपका हो जाएगा ब्रज हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, यदि फिर भी किसी भी प्रश्न में हंड्रेड परसेंट शुद्ध दिया जाता है Exam Tour के तरफ से, तो आप जरूर इसे देखें और अपने बताएं। फिर भी यदि किसी भी प्रश्न में आपको डाउट लगेगा तो जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करेगा। ये पंद्रह का ए हो जाएगा। चलिए सोलह में देखते हैं, सोलह का क्या होगा। सोलह में पूछा जा रहा है कच्चा माल व हाथ में मुद्रा को क्या कहते हैं, तो ये आपका सोलह नंबर प्रश्न का आंसर हो जाएगा ए नंबर, यानी कार्यशील पूंजी।
कच्चा माल व हाथ में मुद्रा को क्या कहते हैं? तो कार्यशील पूंजी और स्थिर पूंजी। देखिए यही ठीक है, कार्यशील पूंजी ही कहते हैं। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? तो यह अंतर्राष्ट्रीय पूछा गया, यानी कि सी आठ सितंबर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, प्रश्न संख्या 18 में क्या कह रहा है, द ओरिजिन ऑफ स्पीसीज के लेखक, इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये आपका हो जाएगा A number answer Charles Darwin. चलिए आगे देखते हैं, 19 नंबर प्रश्न देखेंगे तो 19 नंबर प्रश्न का आंसर क्या होगा? विश्व के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम नाम बदल दिया गया, तो आप नरेंद्र मोदी अब हो गया है नरेंद्र मोदी स्टेडियम, तो इसे आप याद रखेंगे। चलिए 20 नंबर, यदि आप कोई एग्जाम नहीं भी दिए हैं फिर भी देखिए कि बिहार सरकार के द्वारा, यानी कि ये बिहार फायरमैन का एग्जाम है, ये किस तरीका से पूछा जा रहा है उसी तरीका से आपका भी प्रश्न रहेगा। चलिए आगे देखते हैं, उत्तरी तथा दक्षिणी भारत में चलने वाली को क्या कहते हैं? तो ये लूह बोला जाता है, जो अभी गर्मी का दिन है। चलिए आगे देखते हैं, नेक्स्ट प्रश्न क्या है। नेक्स्ट प्रश्न 21 नंबर में कह रहा है, भारत जैसे देश में सर्वाधिक प्रचुर मात्रा में उपलब्ध उत्पादन का साधन है, क्या साधन है ये आपसे पूछा जा रहा है। 21 नंबर प्रश्न, तो श्रम हम लोग के पास है। चलिए अग्नि का विशेषण पूछा जा रहा है, तो ये आपका बताइए, तो 22 नंबर प्रश्न का यदि आप ए लगाए हैं तो सही है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, 23 नंबर पूछ रहा है, देश की पहली महिला मुख्य चुनाव आयुक्त के बारे में पूछा जाता है, तो आप जानते हैं 23 नंबर प्रश्न का हो जाएगा वी एस रामा देवी। चलिए आगे देखते हैं, साम्यवाद के सर्वप्रथम प्रयोग करना किस देश में हुआ था? 24 नंबर प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, तो ये रूस में हुआ था। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, 25 नंबर प्रश्न देखेंगे, यह आपसे मैथमेटिक्स का प्रश्न है, तो इसका स्क्वायर करेंगे, ये ए नंबर आंसर सही हो जाएगा यदि आप लगाए हैं। 26 नंबर प्रश्न, बैंकों की तुलना में साहूकार द्वारा वसूला जाता, तो साहूकार लोग ज़्यादा टैक्स वसूलते हैं, यानी कि ज़्यादा ब्याज वसूलते हैं। चलिए 26 नंबर प्रश्न आप देख लिए। 27 देखिए, 27 में क्या होगा, जल के अणुओं में गति की मात्रा, तो ये परासरण कहलाएगा, यानी कि बी नंबर आंसर सही हो जाएगा। चलिए थोड़ा सा समय अभाव के चलते, यानी कि फिर दो, दूसरा शिफ्ट में भी मुझे प्रश्न देखने जाना है कि किस प्रकार का प्रश्न पूछा जा रहा है, यानी कि रिव्यू लेने जाना है, इसलिए इस बार थोड़ा सा लेट हो गया। मैं कोशिश कर रहा था कि बहुत जल्द आप लोगों के पास खुली वायु में कुछ दिन छोड़ देने पर सिल्वर की वस्तु काली हो जाती है, इसके बारे में पूछा जा रहा है आपका 28 नंबर प्रश्न, तो ये सिल्वर सल्फाइड यानी कि 28 नंबर प्रश्न का डी हो जाएगा। चलिए 29 नंबर, हिरोशिमा कविता के रचनाकार कौन है, तो ये अग्नायन यानी कि डी नंबर 29 का भी हो जाएगा। चलिए 30 नंबर प्रश्न देखते हैं, तो 30 नंबर का रहा है लोकतंत्र का अंतिम निहित होती है, तो ये जनता यानी कि 30 नंबर का बी हो जाएगा। चलिए 31 देखते हैं, 31 नंबर का राय मयूरभंजन खाने में किस प्रकार के, तो ये लौह अयस्क यानी कि 31 का सी होगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, आप जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें कि आपका कितना आ रहा है। बस्तर आंदोलन किस भूमि के प्रारूप में हुआ था? बस्तर आंदोलन तो गुड़ यानी कि ए नंबर हो जाएगा, बस्तर आंदोलन बत्तीस का ए हो जाएगा, गुंडाधुर। चलिए आगे देखते हैं। आगे में कह रहा है प्रमेय परि प्रत्येक परिमेय संख्या होती है एक, कैसी होती है ये आपसे पूछा जा रहा है। तैंतीस नंबर का तो वास्तविक संख्या यानी कि डी नंबर आंसर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, श्वेत क्रांति निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो श्वेत क्रांति आपका संबंधित है, ये आपका दूध से हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। पैंतीस नंबर प्रश्न कर रहा है, अमेरिका के स्वतंत्रता के समय वहां के नेता कौन थे? तो वाशिंगटन, वाशिंगटन। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, प्रश्न संख्या छत्तीस में कह रहा है भारत के सीएजी यानी कि कैग का नियुक्ति कौन करते हैं? तो ये राष्ट्रपति हो जाएगा। छत्तीस नंबर प्रश्न का बी जो आप लगाए हैं तो आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, पंद्रहवीं शताब्दी में कौन से व्यापार के पहले हिंदू चिन्ह? तो पंद्रहवीं शताब्दी के बारे में पूछ रहा है सैंतीस, तो ये पुर्तगाल आए थे। नेक्स्ट प्रश्न है, ये आपसे एशिया का सबसे गांव किस राज्य में स्थित है? सबसे स्वच्छ गांव, तो ये आपका मेघालय में स्थित है। चलिए आगे देखते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न पूछ रहा है, अलकनंदा नदी डैश में मिलती है। अलकनंदा नदी भागीरथी से मिलती है, कहाँ पे मिलती है? उनचालीस नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है, तो देवप्रयाग। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, ये आपका यदि मैथ है हो जाएगा, तो मैथ का ये आप निकालिएगा तो चालीस नंबर प्रश्न का आंसर पच्चीस प्रतिशत आएगा। इसमें आपको केवल आंसर मिला रहे मिला लेना है कि इनका कितना सही हो रहा है, कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करेंगे। चलिए उष्ण कटिबंधीय मानसून हो जाएगा इकतालीस नंबर का, यानी कि इकतालीस का सी हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, बयालीस नंबर में क्या हो रहा है। सौ प्रश्न का हंड्रेड परसेंट शुद्ध आप लोगों के बीच ये मिलेगा। चलिए हार्मोन की रुधिरी इसमें इसमें पूछा जा रहा है बयालीस नंबर प्रश्न आपसे, तो ये अग्नाशय हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न देखेंगे, नेक्स्ट प्रश्न पूछ रहा है बर्फ पानी पर क्यों तैरता है? जो भी तैरेगा उसका वेट कम रहता है, इसी कारण से तैरता है, यानी कि तैंतालीस का आपका बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, चौवालीस नंबर में क्या कह रहा है, वस्तु व सेवा के उत्पादन से आवश्यक है, तो ये आपका दोनों हो जाएगा, यानी कि तैंतालीस नंबर में सी हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, ये चौवालीस का सी होगा, तैंतालीस का नहीं, चौवालीस का सी होगा। चलिए पैंतालीस में देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा भारत के उप प्रधानमंत्री नहीं रहे हैं, इनके बारे में पूछा जा रहा है, तो बाकी सभी लोग रहे हैं ए नंबर, यानी कि एच एन बहुगुणा जी नहीं रहे हैं, बाकी सब लोग रहे हैं। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है, मीठे पानी का सबसे बड़ा झील, तो बुल्लर झील। अगला प्रश्न देखेंगे, प्रश्न है ध्वनि सुनाई देती है किस कारण से देती है? सैंतालीस नंबर प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, तो ये ध्वनि तरंगों के परावर्तन का यानी कि बी नंबर आंसर हो जाएगा। आपसे पूछा जा रहा है अड़तालीस नंबर प्रश्न, तो अड़तालीस का बी हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, उनचास नंबर, आज जो फायरमैन का एग्जाम हुआ है, यदि आप बिहार में किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं तो इसे प्रश्न को जरूर देखें। उनचास नंबर प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा? तो यमुना हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, पचास नंबर प्रश्न का क्या होगा। सांसद के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता के बारे में पूछा जाता है तो लोकसभा की अध्यक्ष करेंगे, भले बुलाने के लिए राष्ट्रपति बुलाते हैं। चलिए इक्यावन नंबर प्रश्न का आंसर देखेंगे। इक्यावन नंबर प्रश्न का आंसर हो जाएगा ये बी नंबर, कौन गलत है पूछा जा रहा है, बाकी सब सही है, यानी कि बी हो जाएगा इक्यावन का। बावन नंबर प्रश्न में आएगा साइट्रिक एसिड के बारे में पूछा जा रहा है तो ये डी हो जाएगा, नींबू में पाया जाता है, सिरका और नींबू में, तो यानी कि डी हो जाएगा, सिरका ऑप्शन में नहीं है। चलिए आगे, सॉरी नींबू हो जाएगा, मुक्त होते हैं पूछा है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। आ, भारत में ऋण औपचारिक स्रोतों के कार्य प्रणाली का पर्यवेक्षण कौन करता है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तिरपन नंबर प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, तो ये भारतीय रिजर्व बैंक करता है किसी भी बैंकिंग का। चौवन नंबर प्रश्न में निम्नलिखित में से भारी मशीनों के उपयोग के लिए किया जाता है स्नेहक के रूप में क्या किया जाता है। चौवन नंबर प्रश्न आप देखें तो ये ग्रेफाइट का प्रयोग किया जाता है। पचपन में भरना है ये, चलिए पचपन का आंसर क्या होगा, पचपन का आंसर डी हो जाएगा। किसी भी प्रश्न में आपको फिर भी डाउट लगे तो जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करने का प्रयास कीजिएगा। चलिए छप्पन में है मनुष्य के लिए आहार नलिका के बारे में पूछा जा रहा है, छप्पन नंबर, तो ये ए हो जाएगा, सबसे लंबा छोटी आंत। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। संतावन नंबर प्रश्न कर रहा है वस्तु का बहुवचन क्या होगा, तो ये वस्तु है डी हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न दे रहा है मधुबनी शैली यानी कि मधुबनी चित्रकला कहाँ पे है, तो आप जानते हैं बिहार राज्य यानी कि अपना। चलिए आगे देखते हैं, 59 में कह रहा है हिमालय पर्वत की उत्तरी पर्वतमाला का नाम क्या है। 59 प्रश्न का आंसर ए हो जाएगा हिमाद्री। चलिए 60 नंबर प्रश्न में देखेंगे क्या पूछ, पूछा जा रहा है। 60 नंबर प्रश्न का आंसर हो जाएगा आपका ए नंबर गुरु रामानुज। चलिए आगे देखते हैं, इकसठ नंबर प्रश्न में क्या होगा, यहाँ चूज करना है यानी कि भरना है इकसठ नंबर का, तो ये आपका ए हो जाएगा, फ्रॉम इसमें भराएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, बासठ नंबर प्रश्न का क्या होगा, किस फॉरेस्ट मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है, तो फॉरेस्ट मैन ऑफ इंडिया यानी कि सी नंबर हो जाएगा यादव। चलिए आगे देखते हैं, तिरसठ नंबर प्रश्न क्या कह रहा है, ग्रहों की गति के बारे में पूछा जा रहा है तिरसठ नंबर, तो केपलर के द्वारा दिया गया था। चलिए चौंसठ नंबर देखेंगे, तो चौंसठ नंबर प्रश्न आप देखेंगे तो चौंसठ का बी हो जाएगा। पैंसठ नंबर प्रश्न देखेंगे, दो अस्थियों को जोड़ने के लिए क्या कहते हैं, पैंसठ नंबर प्रश्न आप देखें तो स्नायु यानी कि डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, समय कब कम लगे आप लोग मिला लें, इसके लिए मैं डायरेक्ट बोल दे रहा हूं। चलिए छियासठ नंबर प्रश्न का आंसर क्या होगा, आप सब देकर आए हैं तो जरूर मिलाएं। सेक्स रेशियो यानी कि दे रहा है प्रति एक हजार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या, तो लिंगानुपात इसको बोलते हैं यानी कि सेक्स रेशियो।
चलिए सड़सठ नंबर बोल रहा है सर्व शिक्षा अभियान का उद्देश्य क्या है, तो इसका सी हो जाएगा छः वर्ष से चौदह वर्ष के आयु के बच्चों को प्रारंभिक शिक्षा देना। अड़सठ नंबर क्या है, यदि दो कोण एक दूसरे के पूरक हो, अड़सठ नंबर प्रश्न का आंसर क्या होगा, तो ये एक न्यून कोण होगा, यानी कि सी नंबर आंसर हो जाएगा। चलिए उनहत्तर नंबर प्रश्न में आते हैं, खोजी गई प्रथम तो पेनिसिलिन हो जाएगा एंटीबायोटिक। चलिए नेक्स्ट प्रश्न दे रहा है सौर सेल बनने के लिए उपयोग में पदार्थ के बारे में पूछ रहा है, सत्तर नंबर प्रश्न, तो आपका ए हो जाएगा सिलिकॉन। चलिए इकहत्तर नंबर प्रश्न देखेंगे तो इकहत्तर का भी ए हो जाएगा मूल, यानी कि रूट, इसको जड़ बोलते हैं। चलिए बहत्तर नंबर प्रश्न, बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं मूल पढ़ के छोड़ देते हैं, तो रूट वहाँ देखना चाहिए, इंग्लिश में लिखा हुआ है। बहत्तर नंबर प्रश्न का भी ए हो जाएगा। चलिए तिहत्तर नंबर देखते हैं, भारत है क्या है, तो भारत में बहुदलीय व्यवस्था है। आप यहाँ देख सकते हैं कि बहुत सारे दल है, राज्य के अलग दल कई होते हैं और कोई भी दल बना सकते हैं। दल बनाने का कुछ क्राइटेरिया, उस पर विशेष चर्चा बाद में करेंगे। चलिए चौहत्तर नंबर प्रश्न देखेंगे तो इसका आंसर डी हो जाएगा। पचहत्तर देखेंगे, एक वृक्ष की हत्या कविता के रचयिता कौन है, तो ये आपका पचहत्तर नंबर प्रश्न का आंसर कुंवर नारायण, यानी कि डी हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है छिहत्तर नंबर, इसमें पूछा जा रहा है कि सभी रात के पर्यायवाची है, तो डी नंबर आंसर होगा रात्रि, रजनी, निशा, ये सभी रात के पर्यायवाची शब्द है। नेक्स्ट प्रश्न है 1907 में जमशेद जी टाटा द्वारा टिस्को की स्थापना कहाँ की गई, तो उस समय भारत और सॉरी बिहार भी झारखंड में था, इसलिए ए नंबर आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, अठहत्तर नंबर क्या कह रहा है, कह रहा है 2011 के जनगणना के अनुसार भारत में सबसे अधिकतम जनसंख्या घनत्व, तो आपका बिहार का है सबसे अधिकतम जनसंख्या घनत्व। नेक्स्ट पूछ रहा है उनासी नंबर, यानी कि उनासी नंबर प्रश्न में यदि आप 2000 करके आए हैं तो आपका सही है, यानी कि ए नंबर। अस्सी नंबर प्रश्न कह रहा है, अस्सी नंबर में आप क्या करके आए हैं, श्वसन में ग्लूकोज के विखंडन से प्राप्त होता है। अस्सी नंबर प्रश्न का आंसर आप बताएं, तो यदि आप सी ओ टू और जल बना के आए हैं तो आपका सही है, यानी कि सी लगाए हैं तो आपका आंसर सही है। चलिए इक्यासी नंबर देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय किस शहर में स्थित है। इक्यासी नंबर प्रश्न का आंसर तो ये दहे हुआ, यानी कि सी नंबर। चलिए बिरासी नंबर प्रश्न का आंसर क्या करके आप आए हैं, आप जरूर मिलाएं, हंड्रेड परसेंट शुद्ध है, यानी कि B number geography is difficult ये पूछा था कि इसका ट्रांसलेट हिंदी में क्या कैसे करें। नाइट्रोजन गैस के बारे में पूछा जा रहा है कितना होता है नाइट्रोजन गैस वायुमंडल, तो अठहत्तर प्रतिशत होगा, यानी कि डी आप लगा के आए हैं तो सही है। नेक्स्ट पूछ रहा है जीवन के, जीवन के बाद के वर्षों में शिक्षा का लाभ क्या है, तो इसमें शिक्षा का लाभ क्या है, जीवन का मूल्य उद्देश्य विकास करना, यानी कि सी नंबर आपका सही आंसर है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, पचासी नंबर प्रश्न क्या कह रहा है, पचासी नंबर प्रश्न कह रहा है तो ये आपका बी नंबर आंसर सही हो जाएगा। चलिए छियासी नंबर प्रश्न में आते हैं, रसायन परिवर्तन का उदाहरण है पूछा जा रहा है, कौन उदाहरण है, तो ये आप जानते हैं, इसका आंसर दूध का खट्टा, बाकी सब गलत है। चलिए आगे देखते हैं, सतासी में पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन रबी फसल नहीं है, तो ज्वार रबी फसल नहीं है, बाकी सभी रबी फसल है। चलिए अट्ठासी में देखते हैं, अट्ठासी में कह रहा है एमनेस्टी है क्या है, इसके बारे में पूछा जा रहा है, तो आप जानते हैं ये मानवाधिकार संगठन है, यानी कि सी नंबर आंसर सही होगा। चलिए नवासी में देखते हैं, आप जरूर मिला के कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। नवासी में देखेंगे कि बारडोली से कौन जुड़े हुए थे, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जुड़े हुए थे जो आपके। चलिए नब्बे में देखते हैं जीडीपी से तात्पर्य क्या है। नब्बे नंबर प्रश्न हम लोग पहुंच चुके हैं, तो ये सकल घरेलू उत्पाद यानी कि बी नंबर आंसर हो जाएगा। इक्यानवे नंबर प्रश्न का अल्प बेरोजगारी तब होती है जब अल्प बेरोजगारी के बारे में पूछा जा रहा है, तो ये आपका हो जाएगा अपनी क्षमता के अनुसार उनको काम न मिले जिस व्यक्ति को। बानवे नंबर में कह रहा है चूज करना है बानवे नंबर प्रश्न का, तो ये आपका जयपुर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, तिरानवे नंबर में दे रहा भारत का पहला भूमिगत रेलवे कहाँ, तो ये कोलकाता हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न दे रहा है अमेरिका में नागरिक अधिकार आंदोलन किसके द्वारा किया गया था, यानी कि चौरानवे नंबर प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, तो ये हो जाएगा मार्टिन लूथर किंग। चलिए आगे देखते हैं, पंचानवे नंबर प्रश्न किस घटना से राष्ट्रवाद की अवधारणा को जन्म <coughs> दिया, राष्ट्रवाद की अवधारणा के बारे में पूछा जा रहा है, तो ये आपकी फ्रांस की क्रांति। छियानवे नंबर में पूछा जा रहा है बिस्मिल्लाह खां, ये बहुत बार बिहार सरकार के द्वारा पूछा गया, चूंकि बिहार से ये संबंधित सहनाई वादक। चलिए आगे देखते हैं, संतानवे नंबर प्रश्न क्या है। संतानवे नंबर में देखना है कि देश के प्रथम नागरिक हो कौन होते हैं, तो राष्ट्रपति। चलिए अंठानवे नंबर में ये एपीजीपी से संबंधित प्रश्न है, तो अंठानवे नंबर का ए हो जाएगा तीन सौ पाँच। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, इसमें दे रहा है ये चक्रवृद्धि ब्याज से संबंधित है, ब्याज से एक दो प्रश्न मिल गए हैं तो भी बहुत ही ऐसा नहीं है, कुछ प्रश्न यदि छोड़कर बाकी सभी प्रश्न आसान हैं, तो आप यदि सही कितना बना के आए हैं जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, ताकि आप सबका कट ऑफ यहाँ से अच्छा तरीका से निर्धारित हो सके। चलिए प्रथम विश्व युद्ध का तत्कालिक कारण क्या था, तो प्रथम विश्व युद्ध का तत्कालिक कारण ये बी नंबर आंसर हो जाएगा, ऑस्ट्रिया के राजकुमार की हत्या। चलिए जय हिंद जय भारत। यदि Exam Tour पर पहली बार हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।